आज में यहाँ पर इस वीडियो में आपको बताने वाला हो कि किसी भी वाइफाइ से आप connect हो सकते हैं without password तो यह कैसे करते हैं सभी router में एक WPS का option रहता है यहाँ पे WPS बटन में आपको यहाँ पर दिखाता हूं तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर reset का बटन है यहाँ प की जाता हूं जाने के बाद आपको यहां ही वाइफाई की सेटिंग में जाना है याप जैसे ही वाइफाई की सेटिंग में जाओगे तो आप देख सेकतों यहाँ पर घ्राउटर हो रहा है मैं अभी गारव में चहले ऐसे के उन्म हो रहा है उसे में कैंसल कर देता हूं और यहाँ इन offense प्रोसेस होने सुरू हो चुकिए है यहाँ प्रेस्ट प्रोसेस होने सुरू हो चुकिए है इपने राउटर में डव्ली प्रोसेस बटन आपको मिल जाएगा कर्या आप देख सकते हो तो फ्रेंड्स इसे दर से किसी वाइफ़ाइब सकते हो विधा पास्वर्ड यह कोई है कि stump यहां पर बटन आ चुगा तो के दबा के आप निकल जाए और आप देख सकते हो इसी तरह से आप किसी भी वाइफाई को विदाउट पासवर्ड किसी वाइफाई से आप कनेक्ट हो सकते हैं लेकिन आपको यहां पर WPS बटन को सही तरह के यूज़ करना आना चाहिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक किजिए और कुछ हुजा चाहते तो प्लीज कॉमन करके बता दीजिए और अभी तक मेना चनल सब्सक्राइब नहीं कि तब प्लीज वीडियो के नेचे जो रेट बटन हो से दबा कि आप सब्सक्राइब कर सकते ह हैं ओके फ्रेंज मैं ऐसे वीडियो से लाता रहता हूं सो फ्रेंज डॉन्ट फरके टू सब्सक्राब माई यूरूप चैनल थैंक्स पर वाचिंग में तब तक के लिए गुडबाई